नमस्कार, प्रस्तुत है मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई कहानी, कानूनी कुमार। मिस्टर कानूनी कुमार एमएलए अपने ऑफ़िस में समाचार पत्रों, पत्रिकाओं और रिपोर्टों का ढेर लिए बैठे हैं। देश की चिंताओं से उनकी देह स्थूल हो गई है। सदैव देशोद्धार की फ़िक्र में पड़े रहते हैं। सामने पार्क है, उसमें कई लड़के खेल रहे हैं, कुछ परदेश वाली स्त्रियाँ भी हैं। फेंसिंग के सामने बहुत से भिखमंगे बैठे हैं। एक चाय वाला एक वृक्ष के नीचे बैठा चाय बेच रहा है। कानूनी कुमार आप ही आप कहते हैं, देश की दशा कितनी खराब होती चली जा रही है। गवर्नमेंट कुछ करती ही नहीं, बस दावतें खाना और मौज उड़ाना उनका काम है। आह, यह कोमल कुमार सिगरेट पी रहे हैं। शोक, महाशोक। कोई कुछ कहता नहीं, कोई इसे रोकने की कोशिश भी नहीं करता। तमाकू कितनी जहरीली चीज़ है, बालकों को इससे कितनी हानि होती है यह कोई नहीं जानता। उफ, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जितने बालक अपराधी होते हैं, उनमें पचहत्तर प्रतिशत सैकड़े सिगरेट बाज ही होते हैं। बड़ी भयंकर दशा है, हम क्या करें? लाख स्पीचें दें, कोई सुनता ही नहीं। इसको कानून से रोकना चाहिए, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा। तमाकू बहिष्कार बिल मैं पेश करूँगा। काउंसिल खुलते हैं या बिल पेश कर देना चाहिए। एक क्षण के बाद फिर पार्क की ओर ताकता है और पहरेदार महिलाओं को घास पर बैठे देखकर लंबी सांस लेता है। गजब है, कितना घोर अन्याय, कितना पाशविक व्यवहार। यह कोमलांगी सुंदरियाँ चादर में लिपटी हुई कितनी भद्दी, कितनी फूहड़ मालूम होती हैं। अभी तो देश का यह हाल हो रहा है। स्त्रियों की मृत्यु संख्या बढ़ रही है, तपेदिक उछलता चला जाता है, प्रसूति की बीमारी आंधी की तरह चढ़ी जाती है और हम हैं कि आँखें बंद किए हुए पड़े हैं। बहुत जल्दी ऋषियों की यह भूमि, यह वीर प्रसवनी जननी रसातल को चली जाएगी। इनका कहीं नामो निशान भी न रहेगा। गवर्नमेंट को क्या फिक्र, लोग कितने पाषाण हो गए हैं, आँखों के सामने यह अत्याचार देखते हैं और जरा भी नहीं चौंकते। यह मृत्यु का शैथिल्य है, यह भी कानून की ज़रूरत है। एक ऐसा कानून बनना चाहिए जिससे कोई स्त्री पर्दे में न रह सके। अब समय आ गया है कि इस विषय में सरकार कदम बढ़ावे। कानून की मदद के बगैर कोई सुधार नहीं हो सकता और यहाँ कानून की जितनी ज़रूरत है उतनी और कहाँ हो सकती है। माताओं पर देश का भविष्य अवलंबित है। पर्दा हटाओ बिल पेश होना चाहिए। जानता हूँ बड़ा विरोध होगा, लेकिन गवर्नमेंट को साहस से काम लेना चाहिए। ऐसे नपुंसक विरोध के भय से उद्धार के कार्य में बाधा नहीं पड़नी चाहिए। यह बिल भी असेंबली खुलते ही पेश कर देना होगा। बहुत विलंब हो चुका, अब विलंब की कोई गुंजाइश नहीं, वरना मरीज का अंत हो जाएगा। मसौदा बनने लगता है और हेतु और उद्देश्य सभी लिखे जाने लगते हैं। सहसा एक भिक्षुक सामने आकर पुकारता है, जय हो सरकार की, लक्ष्मी फले फूले।
कानूनी, हट जाओ, सुअर कोई काम क्यों नहीं करता? भिक्षुक, बड़ा धर्म होगा सरकार, मारे भूख के आँखों तले अंधेरा। कानूनी, चुप रहो सुअर, हट जाओ सामने से, दूर चले जाओ। मसौदा छोड़कर फिर आप ही आप वह कहने लगे, यह ऋषियों की भूमि आज भिक्षुकों की भूमि हो गई है। जहाँ देखिए वहाँ रेवड़ के रेवड़ और दल के दल भिखारी। यह गवर्नमेंट की लापरवाही की बरकत है। इंग्लैंड में कोई भिक्षुक भीख नहीं मांग सकता, पुलिस पकड़कर काल कोठरी में बंद कर दे। किसी सभ्य देश में इतने भिखमंगे नहीं हैं। यह पराधीन गुलाम भारत है, जहाँ ऐसी बातें बीसवीं सदी में भी संभव है। उफ, कितनी शक्ति का अपव्यय हो रहा है। फिर रिपोर्ट निकालकर उन्होंने देखा और बोले, ओह, पचास लाख पचास लाख आदमी केवल भिक्षा मांगकर गुजर करते हैं। और क्या ठीक है कि इसकी संख्या दुगुनी न हो? यह पेशा लिखना कौन पसंद करता है? एक करोड़ से कम भिखारी इस देश में नहीं है। यह तो भिखारियों की बात हुई जो द्वार द्वार झोली लिए घूमते हैं। इसके उपरांत टीकाधारी, कोपिनधारी और जटाधारी समुदाय भी तो हैं, जिनकी संख्या कम से कम दो करोड़ तो ज़रूर होगी। जिस देश में इतने हरामखोर, मुफ्त का माल उड़ाने वाले, दूसरों की कमाई पर मोटे होने वाले प्राणी हो, उसकी दशा इतनी हीन क्यों न हो? आश्चर्य तो यही है कि अब तक यह देश जीवित है कैसे। एक बिल की सख्त ज़रूरत है, उसे पेश करना ही चाहिए। नाम हो भिखमंगा बहिष्कार बिल। खूब जूतियाँ चलेंगी, धर्म के सूत्रधार खूब नाचेंगे, खूब गालियाँ देंगे, गवर्नमेंट भी कन्नी काटेगी, मगर सुधार का काम तो कंटकाकीर्ण है ही। तीनों बिल मेरे ही नाम से हो, फिर देखिए कैसी खलबली मचती है। पीछे से आवाज़ आती है, चाय गरम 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 चाय। मगर ग्राहकों की संख्या बहुत कम है। कानूनी कुमार का ध्यान चाय वाले की ओर आकर्षित हो जाता है। कानूनी कुमार आप ही आप। चाय वाले की दुकान पर भी ग्राहक नहीं। कैसा मूर्ख देश है, इतनी बलवर्धक वस्तु और कोई ग्राहक नहीं। सभ्य देशों में पानी की जगह चाय पी जाती है। इंग्लैंड में पाँच करोड़ पौंड की चाय जाती है। इंग्लैंड वाले मूर्ख तो नहीं है, आज उनका संसार पर आधिपत्य है। इसमें चाय का कितना बड़ा भाग है, कोई इसका अनुमान कर सकता है? यहाँ बेचारा चाय वाला खड़ा है और कोई उसके पास फटकता तक नहीं। चीन वाले चाय पी पी कर स्वाधीन हो गए, मगर हम चाय न पिएंगे। क्या अकल है, गवर्नमेंट का सारा दोष है। कीटों से भरे हुए दूध के लिए इतना शोर मचता है, मगर चाय को कोई नहीं पूछता, जो कीटों से खाली, उत्तेजक और पुष्टिकारक है। सारे देश की मति मारी गई है।
फिर कानूनी कुमार नोट करने लगते हैं। गवर्नमेंट से प्रश्न करना चाहिए। असेंबली खुलते ही प्रश्नों का तांता बाँध दूँगा। प्रश्न क्या? गवर्नमेंट बताएगी कि गत पाँच वर्षों में भारत में चाय की खपत कितनी बढ़ी है और उसका सर्वसाधारण में प्रचार करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या कदम लिए हैं। इतने में एक रमणी का आगमन होता है। कटे हुए केश, आड़ी मांग, पारसी रेशमी साड़ी, कलाई पर घड़ी, आँखों पर ऐनक, पाँव में ऊँची एड़ी का लेडी शू, हाथ में एक बटुआ लटकाए हुए, साड़ी में ब्रूच, गले में मोतियों का हार। कानूनी। हेलो मिसेस बोस, आप खूब आई। कहिए, किधर की सैर हो रही है? अब की तो आलोक में आपकी कविता बड़ी सुंदर थी, मैं तो पढ़कर मस्त हो गया। इस नन्हे से हृदय में इतने भाव आते कहाँ से हैं, मुझे तो आश्चर्य होता है। शब्द विन्यास की तो आप रानी हैं, ऐसे ऐसे चोट करने वाले भाव आपको कैसे सूझ जाते हैं? मिसेस बोस, दिल जलता है तो उसमें आप से आप धुएँ के बादल निकलते हैं। जब तक स्त्री समाज पर पुरुषों का अत्याचार रहेगा, ऐसे भावों की कमी न रहेगी। कानूनी, क्या इधर कोई नई बात हो गई? बोस, रोज ही तो होती रहती है। मेरे लिए डॉक्टर बोस की आज्ञा नहीं कि किसी से मिलने जाओ या कहीं सैर करने जाओ। अब की कैसी गर्मी पड़ी है कि सारा रक्त जल गया, पर मैं पहाड़ों पर नहीं जा सकी। मुझसे यह अत्याचार या गुलामी नहीं सही जाती। कानूनी, डॉक्टर बोस खुद भी तो पहाड़ों पर नहीं गए। बोस, वह न जाएँ, उन्हें धन की हाय हाय पड़ी है। मुझे क्यों अपने साथ लिए मरते हैं? वह क्लब में नहीं जाना चाहते, उनका समय रुपए उगलता है, मुझे क्यों रोकते हैं? वह खद्दर पहने, मुझे क्यों अपनी पसंद की साड़ी पहनने से रोकते हैं? वो अपनी माता और भाइयों के गुलाम बने रहें, मुझे क्यों उनके साथ रो रो कर दिन काटने पर मजबूर करते हैं? मुझसे यह बर्दाश्त नहीं हो सकता। अमेरिका में एक कटु वचन कहने पर संबंध विच्छेद हो जाता है। पुरुष जरा देर से घर में आया और स्त्री ने तलाक दे दिया। वह स्वाधीनता का देश है, वहाँ लोगों के विचार स्वाधीन है। ये गुलामों का देश है, यहाँ हर एक बात में उसकी गुलामी की छाप है। मैं अब डॉक्टर बोस के साथ रह नहीं सकती, ना को दम आ गया है। इसका उत्तरदायित्व उन्हीं लोगों पर है जो समाज के नेता और व्यवस्थापक बने फिरते हैं। आप अगर चाहते हैं कि स्त्रियों को गुलाम बनाकर स्वाधीन हो जाएँ, तो यह अनहोनी बात है। जब तक तलाक का कानून न जारी होगा, आपका स्वराज आकाश कुसुम ही रहेगा। डॉक्टर बोस को तो आप जानते ही हैं, धर्म में उनकी कितनी श्रद्धा है। मुझे धर्म के नाम से ही घृणा है। इसी धर्म ने स्त्री जाति को पुरुष की दासी बना दिया है। मेरा बस चले तो मैं सारे धर्म की पोथियों को उठाकर परनाले में फेंक दूँ।
इसी समय मिसेस एयर का प्रवेश होता है। गोरा रंग, ऊँचा कद, ऊँचा गाउन, गोल हांडी की सी टोपी, आँखों पर ऐनक, चेहरे पर पाउडर, गालों और होठों पर सुर्ख पेंट, रेशमी जुराबे और ऊँची एड़ी के जूते। कानूनी। हेलो मिसेस एयर, आप खूब आई, कहिए किधर की सैर हो रही है? आलोक में अब की बार आपका लेख अत्यंत सुंदर था, मैं तो पढ़कर दंग ही रह गया। मिसेस एयर, मिसेस बोस की ओर देखकर मुस्कुराकर। दंग ही तो रह गए या कुछ किया भी? हम स्त्रियाँ अपना कलेजा निकाल कर भी रख दें, लेकिन पुरुषों का दिल न पसीजेगा। बोस, सत्य, बिल्कुल सत्य। एयर, मगर इस पुरुष राज का अंत बहुत जल्द हुआ जाता है। स्त्रियाँ आप कैद में नहीं रह सकती। मैं मिस्टर एयर की सूरत भी नहीं देखना चाहती। कानूनी, मुस्कुराकर, मगर मिस्टर एयर तो खूबसूरत आदमी है। लेडी एयर, उनकी सूरत उन्हें मुबारक। मैं खूबसूरत पराधीनता नहीं चाहती, मैं तो बदसूरत स्वाधीनता चाहती हूँ। वह मुझे अब की ज़बरदस्ती पहाड़ पर ले गए। वहाँ की शीत मुझसे सही नहीं जाती। कितना कहा कि मुझे मत ले जाओ, मगर किसी तरह माने ही नहीं। मैं किसी के पीछे पीछे कुतिया की तरह नहीं चलना चाहती। कानूनी, अब मुझे मालूम हो गया कि तलाक का बिल असेंबली में पेश करना ही पड़ेगा। एयर, खैर आपको मालूम तो हुआ, मगर शायद कयामत में। कानूनी, नहीं मिसेज एयर, अब की छुट्टियों के बाद ही यह बिल पेश होगा और धूमधाम के साथ पेश होगा। बेशक पुरुषों का अत्याचार बढ़ रहा है। जिस प्रथा का विरोध आप दोनों महिलाएँ कर रही हैं, वह अवश्य हिंदू समाज के लिए घातक है। अगर हमें सभ्य बनना है तो सभ्य देशों के पदचिन्हों पर चलना भी पड़ेगा। धर्म के ठेकेदार चिल्लपों मचाएँगे, मगर उसकी कोई परवाह नहीं। उनकी खबर लेना आप दोनों महिलाओं का काम होगा। ऐसा बनाना कि मुँह न दिखा सकें। लेडी एयर, पेशगी धन्यवाद देती हूँ। और वह हाथ मिलाकर चली जाती हैं। मिसेस बोस, आज इसके घर में घी का चिराग जलेगा, यहाँ से सीधे मिस्टर बोस के पास गई होगी, मैं भी जाती हूँ। यह कहकर वह भी चली जाती है। कानूनी कुमार एक कानून की किताब उठाकर उसमें तलाक की व्यवस्था देखने लगते हैं कि मिस्टर आचार्य आते हैं। मुँह साफ, एक आंख पर ऐनक, खाली आधी बाह की शर्ट, निकर, ऊँची मोजे, लंबे बूट, पीछे एक टेरियर कुत्ता भी है। कानूनी, हेलो मिस्टर आचार्य, आप खूब आए, आज किधर की सैर हो रही है? होटल का क्या हाल है?
आचार्य, कुत्ते की मौत मर रहा हूँ। इतना बढ़िया भोजन, इतना साफ़ सुथरा मकान, ऐसी रोशनी, इतना आराम, फिर भी मेहमानों का दुर्भिक्ष। समझ में नहीं आता अब कितना खर्च घटाऊं। इन दामों तो घर में मोटा खाना भी नसीब नहीं हो सकता। उस पर सारे जमाने की झंझट, कभी नौकर का रोना, कभी दूध वाले का रोना, कभी धोबी का रोना, कभी मेहतर का रोना। यहाँ सारे जंजाल से मुक्ति हो जाती है, फिर भी आधे से ज़्यादा कमरे खाली पड़े हैं। कानूनी, यह तो आपने बड़ी बुरी खबर सुनाई। आचार्य, पश्चिम में क्यों इतना सुख और शांति है? क्यों इतना प्रकाश और धन है? क्यों इतनी स्वाधीनता और बल है? इन्हीं होटलों के प्रसाद से। होटल पश्चिमी गौरव का मुख्य अंग है, पश्चिमी सभ्यता का प्राण है। अगर आप भारत को उन्नति के शिखर पर देखना चाहते हैं तो होटल जीवन का प्रचार कीजिए। इसके सिवाय दूसरा उपाय नहीं है। जब तक छोटी छोटी घरेलू चिंताओं से मुक्त न हो जाएँगे, आप उन्नति नहीं कर सकते। राजो रईसों को अलग घरों में रहने दीजिए, वह एक की जगह दस खर्च कर सकते हैं। मध्यम श्रेणी वालों के लिए होटल के प्रचार में ही सब कुछ है। हम अपने सारे मेहमानों की फ़िक्र अपने सिर लेने को तैयार हैं, फिर भी जनता की आँखें खुलती ही नहीं। इन मूर्खों की आँखें उस वक्त तक न खुलेंगी जब तक कानून न बन जाए। कानूनी, हाँ मैं भी सोच रहा हूँ, ज़रूर कानून से मदद लेनी चाहिए। एक ऐसा कानून बन जाए कि जिन लोगों की आय 500 से कम है वो होटलों में रहें। क्यों? आचार्य, आप अगर यह कानून बनवा दें तो आने वाली संतान आपको अपना मुक्तिदाता समझेगी। आप एक कदम में देश को 500 वर्ष की मंजिल तय करा देंगे। कानूनी, तो लो अब की यह कानून भी असेंबली खुलते ही पेश कर दूँगा। बड़ा शोर मचेगा, लोग देशद्रोही और जाने क्या क्या कहेंगे, पर मैं इसके लिए तैयार हूँ। कितना दुख होता है जब लोगों को अहिर के द्वार पर लुटिया लिए खड़ा देखता हूँ। स्त्रियों का जीवन तो नरक तुल्य हो रहा है। सुबह से दस बारह बजे रात तक घर के धंधों से फुर्सत ही नहीं मिलती। कभी बर्तन मांझो, कभी भोजन बनाओ, कभी झाड़ू लगाओ। फिर स्वास्थ्य बने कैसे, जीवन सुखी कैसे हो, सैर कैसे करें, जीवन के आमोद प्रमोद का आनंद कैसे उठावें, अध्ययन कैसे करें। आपने खूब कहा, एक कदम में 500 सालों की मंजिल पूरी हुई जाती है। आचार्य, तो अब की बिल पेश करा दीजिएगा। कानूनी, अवश्य। आचार्य हाथ मिलाकर चले जाते हैं। कानूनी कुमार खिड़की के सामने खड़ा होकर होटल प्रचार बिल का मसौदा सोच रहा है। सहसा पार्क में एक स्त्री सामने से गुजरती है। उसकी गोद में एक बच्चा है, पीछे पीछे दो बच्चे चले आ रहे हैं और उधर के उभार से मालूम होता है कि वह गर्भवती भी है। उसका कृश शरीर, पीला मुख और मंद गति देखकर मालूम होता है कि उसका स्वास्थ्य बिगड़ा हुआ है और इस भार का वहन करना उसे कष्टप्रद है। कानूनी कुमार, इस समाज का, इस देश का और इस जीवन का सत्यानाश हो, जहाँ रमणियों को केवल बच्चा जनने की मशीन समझा जाता है। इस बेचारी को जीवन में क्या सुख? कितनी ही ऐसी बहनें इसी जंजाल में फंसकर बत्तीस पैंतीस की अवस्था में, जबकि वास्तव में जीवन को सुखी होना चाहिए, रुग्ण होकर संसार यात्रा को समाप्त कर देती हैं। हाँ भारत, यह विपत्ति तेरे सिर से कब टलेगी? संसार में ऐसे ऐसे पाषाण हृदय मनुष्य पड़े हुए हैं, जिन्हें इन दुखियारियों पर जरा भी दया नहीं आती। ऐसे अंधे, ऐसे पाषाण, ऐसे पाखंडी समाज को, जो स्त्री को अपनी वासनाओं की बेदी पर बलिदान करता है, कानून के सिवाय और किस विधि से सचेत किया जा सकता है? और कोई उपाय ही नहीं। नर हत्या का जो दंड है, वही दंड ऐसे मनुष्यों को मिलना चाहिए। मुबारक होगा वह दिन, जब भारत में इस नाशिनी प्रथा का अंत हो जाएगा। स्त्री का मरण, बच्चों का मरण और जिस समाज का जीवन ऐसी संतानों पर आधारित हो उसका मरण। ऐसे बदमाशों को दंड क्यों न दिया जाए? कितने अंधे लोग हैं। बेकारी का यह हाल कि पेट भर को रोटियाँ नसीब नहीं, बच्चों को दूध स्वप्न में भी नहीं मिलता। और ये अंधे हैं कि बच्चे पर बच्चे पैदा करते जाते हैं। संतान निग्रह बिल की इस देश को जितनी ज़रूरत है उतनी किसी कानून की नहीं। असेंबली खुलते ही यह बिल पेश करूँगा। प्रलय हो जाएगा, यह जानता हूँ। पर और उपाय ही क्या है? दो बच्चों से ज़्यादा जिसके भी होंगे, उसे कम से कम पाँच वर्ष की कैद और उसमें पाँच महीने से कम काल कोठरी की ना हो। जिसकी आमदनी सौ रुपये से कम हो, उसे संतानोत्पत्ति का अधिकार ही न हो। कितना सुखमय जीवन हो जाएगा। हाँ एक दफ़ा यह भी रहे कि एक संतान के बाद कम से कम सात वर्ष तक दूसरी संतान न आने पावे। तब इस देश में जाकर सुख और संतोष का साम्राज्य होगा। तब स्त्रियों और बच्चों के मुँह पर खून की सुर्खी नज़र आएगी। तब मज़बूत हाथ पाँव, मज़बूत दिल और मज़बूत जिगर के पुरुष उत्पन्न होंगे। इतने में मिसेस कानूनी कुमार का प्रवेश होता है। कानूनी कुमार जल्दी से रिपोर्टों और पत्रों को समेट लेता है और एक उपन्यास खोलकर बैठ जाता है। मिसेस कानूनी, क्या कर रहे हो? वही धुन? कानूनी, उपन्यास पढ़ रहा हूँ। मिसेस, तुम सारी दुनिया के लिए कानून बनाते हो, एक कानून मेरे लिए भी बना दो। इससे देश का जितना बड़ा उपकार होगा उतना और किसी कानून से न होगा। तुम्हारा नाम अमर हो जाएगा और घर घर में तुम्हारी पूजा होगी। कानूनी, अगर तुम्हारा ख्याल है कि मैं नाम और यश के लिए देश की सेवा करता हूँ तो मुझे यही कहना पड़ेगा कि तुमने मुझे रत्ती भर भी नहीं समझा। मिसेस, नाम के लिए कोई भी काम बुरा नहीं है। तुम्हें यश की आकांक्षा हो तो मैं उसकी निंदा न करूँगी, भूल कर भी नहीं। मैं तुम्हें एक ऐसी तरकीब बताऊँगी जिससे तुम्हें इतना यश मिलेगा कि तुम ऊब जाओगे। फूलों की इतनी वर्षा होगी कि तुम उसके नीचे दब जाओगे। गले में इतने हार पड़ेंगे कि तुम गर्दन सीधी न कर सकोगे।
कानूनी कुमार, उत्सुकता को छिपाकर। कोई मज़ाक की बात होगी। देखा मिन्नी, काम करने वाले आदमी के लिए इससे बड़ी दूसरी और कोई बाधा नहीं है कि उसके घर वाले उसके काम की निंदा करते हों। मैं तुम्हारे इस व्यवहार से निराश हो जाता हूँ। मिसेस, तलाक का कानून तो बनाने जा ही रहे हो, अब डर किस बात का है? कानूनी, फिर वही मज़ाक। मैं चाहता हूँ तुम इन प्रश्नों पर गंभीरता से विचार करो। मिसेस, मैं बहुत गंभीर विचार करती हूँ, सच मानो, मुझे इसका दुख है कि तुम मेरे भावों को नहीं समझते। मैं इस वक्त तुमसे जो बात करने जा रही हूँ, उसे मैं देश की उन्नति के लिए आवश्यक ही नहीं, परमावश्यक समझती हूँ। मुझे इसका पूरा विश्वास है। कानूनी, पूछने की हिम्मत तो नहीं पड़ती। मिसेस, मैं खुद ही कहने आई हूँ। हमारा वैवाहिक जीवन कितना लज्जास्पद है, तुम खूब जानते हो। दिन रात झगड़ा रगड़ा मचा ही रहता है। कहीं स्त्री पुरुष पर हाथ साफ़ कर लेता है, कहीं स्त्री पुरुष के मूछों का बाल नोच लेती है। हमेशा एक न एक गुल खिला ही करता है। कहीं एक मुँह फुलाए बैठा है, कहीं दूसरा घर छोड़ जाने की धमकी दे रहा है। कारण जानते हो क्या है? कभी सोचा है? पुरुषों की रसिकता और कृपणता। यही दोनों ऐब मनुष्यों के जीवन को नरक तुल्य बनाए हुए है। जिधर देखो अशांति है, विद्रोह है, बाधा है। साल में लाखों हत्याएँ इन्हीं बुराइयों के कारण हो जाती हैं। लाखों स्त्रियाँ पतित हो जाती हैं, पुरुष मद्य सेवन करने लगते हैं। यह बात है या नहीं? कानूनी। बहुत सी बुराइयाँ ऐसी हैं जिन्हें कानून रोक नहीं सकता। मिसेस अच्छा क्या आप भी कानून की अक्षमता को स्वीकार करते हैं? मैं यह नहीं समझती थी। मैं तो कानून को ईश्वर से ज़्यादा सर्वव्यापी और सर्वशक्तिमान समझती हूँ। कानूनी, फिर मज़ाक तो तुमने ही शुरू किया ना? मिसेस अच्छा लोग कान पकड़ती हूँ, अब ना हंसूँगी। मैंने उन बुराइयों को रोकने का एक कानून सोचा है। उसका नाम होगा दंपति सुख शांति बिल। उसकी दो मुख्य धाराएँ होंगी और कानूनी बारीकियाँ तो तुम ठीक कर लेना। एक धारा होगी कि पुरुष अपनी आमदनी का आधा बिना कान पूछ हिलाए स्त्रियों को दे दे। अगर न दे तो पाँच साल कठिन कारावास और पाँच महीने काल कोठरी। दूसरी धारा होगी पंद्रह से पचास तक के पुरुष घर के बाहर न निकलने पावे। अगर कोई निकले तो दस साल कारावास और दस महीने काल कोठरी। बोलो, है मंजूर? कानूनी। असंभव। तुम तो प्रकृति को पलट देना चाहती हो। कोई पुरुष घर में कैदी बनकर रहना स्वीकार न करेगा।
मिसेस, वह करेगा और उसका बाप भी करेगा। पुलिस डंडे के ज़ोर से कराएगी। न करेगा तो चक्की पीसनी पड़ेगी। कैसे नहीं करेगा? अपनी स्त्री को घर की मुर्गी समझना और दूसरी स्त्रियों के पीछे दौड़ना, क्या खाला जी का घर है? तुम अभी इस कानून को अस्वाभाविक समझते हो ना? मत घबराओ, स्त्रियों का अधिकार होने दो। यह पहला कानून बन जावे तो कहना कि कोई कहता था। स्त्री एक एक पैसे के लिए तरसे और आप गुलछर्रे उड़ाएँ। दिल लगी है। आधी आमदनी स्त्री को देनी ही पड़ेगी, जिसका उससे कोई हिसाब न लिया जा सकेगा। कानूनी, तुम मानव समाज को मिट्टी का खिलौना समझती हो? मिसेस, कदापि नहीं। मैं तो यही समझती हूँ कि कानून सब कुछ कर सकता है, मनुष्य का स्वभाव भी बदल सकता है। कानूनी, कानून या नहीं कर सकता। कर सकता है, नहीं कर सकता। कर सकता है अगर वह ज़बरदस्ती लड़कों को स्कूल भेज सकता है, अगर वह ज़बरदस्ती विवाह की उम्र नियत कर सकता है, अगर वह ज़बरदस्ती बच्चों को टीका लगवा सकता है, तो वह ज़बरदस्ती पुरुषों को घर में बंद भी कर सकता है, उसकी आमदनी का आधा स्त्रियों को दिला सकता है। तुम कहोगे पुरुषों को कष्ट होगा। ज़बरदस्ती जो काम कराया जाता है उसमें करने वालों को कष्ट होता ही है। तुम उस कष्ट का अनुभव नहीं कर सकते, इसलिए तुम्हें वह नहीं अखरता। मैं यह नहीं कहती कि सुधार ज़रूरी नहीं। मैं भी शिक्षा का प्रचार करना चाहती हूँ, मैं भी बाल विवाह बंद करना चाहती हूँ, मैं भी चाहती हूँ कि बीमारियाँ न फैलें, लेकिन कानून बनाकर ज़बरदस्ती या सुधार नहीं करना चाहती। लोगों में शिक्षा और जागृति फैलाओ जिसमें कानून के भय के बगैर वह सुधार हो जाए। आपसे कुर्सी तो छोड़ी जाती नहीं, घर से निकला जाता नहीं, शहरों की विलासिता को एक दिन के लिए भी त्याग नहीं सकते और सुधार करने चले हैं आप देश का। इस तरह सुधार न होगा। हाँ, पराधीनता की बेड़ी और भी कठोर हो जाएगी। मिसेस कुमार कह के चली जाती हैं और कानूनी कुमार अव्यवस्थित चित्त सा कमरे में टहलने लगता है। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलूँगी एक नई कहानी के साथ। नमस्कार।